थक चुके हो, हार चुके हो, टूट चुके हो, बिल्कुल बर्बाद हो चुके हो, हर तरीके से ख़त्म हो चुके हो, कहीं नहीं जाना है। हंड्रेड परसेंट फायदा मिलेगा, कहीं नहीं जाना है। जहां हो वहीं बैठ जाओ, जहां भी हो। आज कोई राम राम नहीं, कोई श्याम श्याम नहीं, डायरेक्ट मुद्दे की बात पर। जिन्हें वीडियो छोड़कर जाना है निकल जाए, नहीं आवश्यकता हमें झूठे लोगों की। जिन्हें वीडियो देखनी है एंड तक देखे। जहां हो वहीं बैठ जाओ, किसी मंदिर नहीं जाना है, किसी भी दरबार में नहीं जाना है। घर पर पूजा करते हो ना बाबा की, किसी भी भगवान की घर पर पूजा करते हो ना, घर पर पूजा होती है। और अगर आप घर पर पूजा नहीं करते, आपके घर में मंदिर नहीं है, भगवान का पूजा स्थान नहीं है, ये वीडियो छोड़कर चले जाओ, चले जाओ, भाग निकलो यहाँ से। अब ध्यान से सुनो, जहां भी हो अपने मंदिर में पूजा स्थान पर बैठ जाओ। इस वीडियो को देखने के बाद कोई भी दिन हो, कोई भी तिथि हो, कुछ भी हो, चाहे रात के तीन बजे वीडियो देख रहे हो, उसी समय जाकर बैठ जाओ। ये मत सोचो भगवान सो रहे होंगे, ये नहीं, कुछ भी नहीं है। जब आप जाग रहे हो, आप दुखी हो, तो भगवान कैसे सो जाएंगे? बैठ जाओ जाकर, भगवान की तरफ देखो। मान के चलो आप बाबा श्याम की पूजा करते हो, बाबा श्याम की तरफ देखो। अब जो बात बताने जा रहा हूं वो बातें भगवान को बोल दो। एक भी पैसा खर्च नहीं करना है, कहीं नहीं जाना है, किसी मंदिर में नहीं जाना, नहीं जाएंगे हम कहीं पर, बहुत भटक लिए, आज भगवान हमारे पास आएंगे, हम नहीं जाएंगे भगवान के पास। बैठकर जो बात बोल रहा हूं, आपने सुना होगा कि आज तक मैंने वीडियो में कहा है कि किसी भी एक बात को दो बार रिपीट नहीं करेंगे, लेकिन आज करूंगा, जरूरी है। अब जो बात मैं बोल रहा हूं वो बात कौन बोल सकता है? वो बात केवल और केवल रसिक बोल सकता है। रसिक पहले होते हैं लोग दिखावा पाखंडी मेरे जैसे, जो केवल लोगों को दिखाने के लिए मंदिर में जाते हैं, भक्ति करते हैं। फिर होते हैं भगत, जिन्हें हम भगत बोलते हैं ना, भगत होते हैं। फिर फिर आते हैं प्रेमी, हम बोलते हैं ना श्याम प्रेमी, राम प्रेमी, भगवान के प्रेमी, आते हैं प्रेमी। और फिर आखिर में आते हैं रसिक। रसिक रसिक का मतलब है भगत और भगवान के बीच में कोई अंतर ना होना रसिक होता है। जब हम प्रेम की परंपरा काष्ठा को पार कर जाते हैं तो हम रसिक कहलाते हैं। अब आप सोचोगे कि हम तो रसिक नहीं है, ध्यान से सुनो।
अगर आप हर जगह से टूट चुके हो, ध्यान से सुनो, दोबारा फिर रिपीट कर रहा हूं, टूट चुके हो, सच में हार चुके हो। एक होता है मुझ जैसे पाखंडे की बातें सुनकर मन में बना लेते हो कि हाँ यार हार चुके हैं, हाँ हाँ परेशान है, सर में दर्द है, ओहो परेशान है, पैसे नहीं आ रहे, ओहो हार चुके हैं। ये झूठी बातें बनाना बंद कर दो। जो बात बोल रहा हूं हंड्रेड परसेंट फायदा होगा, गारंटी लेता हूं, गारंटी लेता हूं। श्याम कुंड के ऊपर बैठा हूं अभी इस समय, श्याम कुंड के ऊपर बैठा हूं और श्याम कुंड पर बैठकर यह उपाय बता रहा हूं। अगर सच में हार चुके हो, बार बार क्यों रिपीट कर रहा हूं पता है? क्योंकि अगर झूठे मन से ये बात बोल दी ना तो आज जहां हो वहां से भी खत्म कर देगा। याद रखना, जहां हो वहां से भी खत्म हो जाओगे। ये बात बोलने से पहले अपने आप से पूछना कि क्या मैं इस लायक हूं, क्या मैं सच में हारा हूं। जहां हो वहां से भी खत्म कर देगा, ऐसी जगह फेंक देगा जहां से निकलना असंभव है, कभी वापस नहीं आ पाओगे। यहां पर बता दूं, ये बात मेरे लिए अप्लाई नहीं होती क्योंकि मैं रसिक नहीं हूं, मैं केवल और केवल वीडियो बना रहा हूं, मुझ पर अप्लाई नहीं होगी ये बात। मैं कोई भगत नहीं हूं, मैं कोई प्रेमी नहीं हूं, रसिक तो सवाल ही पैदा नहीं होता। मैं केवल और केवल बाबा के प्रेमियों के पैरों की धूल उठाकर अपने माथे पर लगाता हूं, बस। इसके अलावा मैं कुछ भी नहीं हूं। बाबा श्याम ये बात मुझ पर अप्लाई मत करना आप। चले आगे। जहां भी आपका पूजा स्थान है, जिस भी भगवान को मानते हो उसके सामने बैठ जाओ। केवल एक बात बोलो बैठकर, भगवान की तरफ देखो, भगवान आपको मुस्कुराते हुए नजर आएंगे। लेकिन तुम मत मुस्कुराना, तुम मत मुस्कुराना। भगवान की तरफ देखकर बोलो, अगर पांच समय आरती करवा के फ्री हो चुका हो, चुके हो नहीं चुका हो, अगर पांच समय की आरती करवा के फ्री हो गया हो, छप्पन प्रकार के भोजन ग्रहण करके पेट भर चुका हो, दुनिया भर की ऐशो आराम लेके खुश हो चुका हो, महंगी महंगी गाड़ियों में घूमकर आनंदित हो चुका हो, पैसे वालों के घर से थोड़ी सी फुर्सत मिल गई हो, जो वीआईपी एंट्री करके दो दो घंटे तेरे सामने बैठे रहते हैं, अगर उनसे थोड़ी सी फुर्सत मिल गई हो, और जो माता अहलावती को तूने वचन दिया था कि हारे का सहारा बनूंगा, दूसरा कोई कुछ मांगेगा इनकार नहीं करूंगा, अगर गलती से तुझे वो थोड़ा सा भी याद हो और तुझ में थोड़ी सी भी शर्म बची हो, पहले ही बताया था कि बार बार रिपीट करूंगा, अब भी बता रहा हूं, वही बोलना ये शब्द जो सच में हारा हो, और ये मुझ पर अप्लाई नहीं होते, मैं रसिक नहीं हूं। जो सच में हारा हो, जो सच में टूट चुका हो, केवल वही बोलना, अन्यथा दूसरा नहीं बोल सकता कोई भी। हमने भगवान की सत्ता पर ऑब्जेक्शन उठाया है, कोई छोटी बात नहीं है। लेकिन सच बताता हूं, अगर ऐसा बोल दिया ऐसा बोल दिया, साक्षात जवाब मिलेगा। क्या जवाब मिलेगा सुनते रहना वीडियो को। जब ये बात बोलो ना, जब ये बात आप बोलोगे भगवान से, भगवान सुनेंगे। इस समय भी सुन रहे हैं, श्याम कुंड के ऊपर बैठा हूं और बाबा से माफी मांग कर बैठा हूं कि पता नहीं क्या क्या निकलवाएगा तू मुख से, मुझे नहीं पता मैं क्या बोल रहा हूं। जो बातें हमने बोल ली हैं वीडियो को दोबारा देख लेना, वही बात बोल देना। दोबारा हम बोलेंगे तो थोड़ा सा गलत हो जाएगा, वही बात बोल देना आप भगवान को कि अगर हर चीज से फुर्सत मिल गई हो तो सिर्फ एक बार, सिर्फ एक बार मेरी तरफ भी देख ले और याद कर ले उस वचन को जो माता हेलावती को तूने दिया था। तूने कहा था कि हारे का सहारा बनूंगा, मैं हार चुका हूं, टूट चुका हूं, लेकिन तू मेरा सहारा नहीं बना है। और अगर ऐसे ही लोगों की खुशियों में तुझे शामिल होना है, हो जा। अमीरों के घर जाना है, चला जा। जो वीआईपी दर्शन करते हैं उनकी सुननी है, सुन ले। लेकिन आज से ये मत कहना, आज से अपने आगे से हारे का सहारा टैग हटा दे। आज से बोल दे कि मैंने अपनी मां के वचन झूठे कर दिए हैं। एक बार बोल दे, मैं मान जाऊंगा तुझे। सामने से आवाज आएगी कि बता क्या बात है। प्रणाम मत करना, राम राम मत करना, पूछ लेना कौन है तू, तुम नहीं तू, कौन है तू। सामने से आवाज आएगी कि तू जो भी मानता है मुझे, मैं वही हूं। मैं मैं तुझे विश्व का एक छत्र सम्राट मानता हूं। तू लखदातार है। क्या तू वही लखदातार है? क्या तू वही हारे का सहारा है? सामने से आवाज आएगी, हाँ मैं लखदातार हूं। तो फिर मैं कौन हूं? सामने से आवाज आएगी, भगवान जवाब देंगे कि तू वो है जो तूने मेरे साथ रिश्ता बनाया है। बोल देना कि मैंने जो भी आपने रिश्ता बनाया हो, मान के चलो आपने रिश्ता पिता पुत्र का बनाया है, मैं आपकी औलाद हूं, आप कौन हो? सामने से जवाब मिलेगा, मैं आपका पिता हूं। फिर बोलना कि मैं आपकी निकम्मी औलाद और आप मेरे पिता। हाँ यही है। तो ये बताओ, गधे का बच्चा, सामने से जवाब मिलेगा गधा। बंदर का बंदर, और राजा की औलाद, सामने से तुरंत जवाब मिलेगा राजा। तो जब आप मेरे पिता हो, हम आपकी संतान हैं, हमें एक समय खाने को नहीं है, पांच समय भोग लगाता है। यहां कोई एक समय हालचाल नहीं पूछता, वहां तू पांच समय आरती करवाता है। तेरे धाम आने से पहले लोगों के सामने हाथ फैलाना पड़ता है, वहां तू करोड़ों में खेलता है।
हमने सुना है कि संपूर्ण सृष्टि में एक पिता ही ऐसा है जो चाहता है कि मेरी औलाद, मेरी संतान मुझसे भी ज्यादा तरक्की करे। क्या यही है पिता पुत्र का नाता? क्या यही है हमारे संबंध? मानता हूं गलतियां की हैं, आगे भी करूंगा, ये नहीं आगे नहीं करूंगा, करूंगा, और तुझे माफी देनी ही पड़ेगी, क्योंकि मैं तेरी निकम्मी औलाद और तू मेरा लायक पिता है। तेरा धर्म है, तेरा फर्ज है मेरी गलतियों को अनदेखा करके मुझे माफ करना। जब दिल से बोल उठोगे ना, उसी समय बांह पकड़ लेगा, उसी समय बांह पकड़ लेगा कि आज बच्चे कुछ ज्यादा ही हरकत में हैं, उसी समय बांह पकड़ लेगा। और ये बताने की आवश्यकता नहीं है कि जिसकी बांह मेरे श्याम ने पकड़ ली, सात पीढ़ियां पहले की, सात आने वाली, और खुद पंद्रह पीढ़ियां एक साथ पार लगा देगा, एक साथ पंद्रह पीढ़ियां पार लगा देगा। लेकिन बोलना वही जो रसिक हो, बार बार रिपीट कर रहा हूं, बोलना वही जो सच में हारा हो, अन्यथा मत बोलना, सर्वनाश हो जाएगा। ध्यान रहे इन बातों का। जो यहां तक पहुंचे हैं वीडियो देखकर, आपके हिस्से एक काम देता हूं, करो तो इस वीडियो को उन हारे हुओं तक पहुंचाओ जो हार चुके हैं, टूट चुके हैं। शेयर करो इसे फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर, जहां भी कर सकते हो। दिखाओ उन लोगों को कि कहीं मत भटको, घर का मंदिर सबसे बड़ा मंदिर है। खाटू धाम, चुलकाना धाम, या जहां हम बैठे हैं Saharwa Dham, या विश्व के जो भी धाम हैं वो फेल हैं घर के मंदिर के आगे। इतनी सुंदर सृष्टि को छोड़कर क्या बाबा खाटू बैठा है? क्या उस चार दीवारी में कैद है बाबा? क्या गुनाह कर दिया बाबा ने जो बाबा की जेल हो चुकी है, वहीं कैद है बाबा? नहीं, हमारे घर के मंदिर में विराजमान है बाबा। हमारे मंदिर से बड़ा कोई धाम नहीं है सृष्टि में। अच्छी लगी वीडियो शेयर कर देना। जय श्री श्याम।